भारी बारिश के कारण अवनपाली अहेरी तालुका में यंग त्रोपैथा ग्राम पंचायत के अंतर्गत आता है। अवनपाली गांव तीन तरफ से घेराबंदी में था, लेकिन वहां के लोग बाहर जाने को तैयार नहीं थे। पानी के रास्ते गांव पहुंचने के बाद नागरिकों के साथ बात करते हुए बाढ़ बढ़ने की संभावना है और आप खतरे में पड़ सकते हैं, इसलिए आपको जगह छोड़ देनी चाहिए। नागरिकों ने उसकी बात सुन के उसके बाद अहेरी के तहसीलदार ओटारी साहब को बुलाया और एक कार बुलाई और उक्त गांव के 80 से 100 लोग अहेरी आएंगे और उन्हें एकलव्य विद्यालय में सुरक्षित रखा गया है। नागेपल्ली ग्राम पंचायत क्षेत्र के बाढ़ पीड़ितों ने सांसद धर्मराव बा अत्रम के साथ बैठक की। अहेरी विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले अल्लापल्ली नागपल्ली ग्राम पंचायत में पिछले कई दिनों से लगातार हो रही भारी बारिश के कारण शहर से सटे छोटे बड़े नालों का पानी क्षेत्र के कई घरों में घुस गया है और कई नागरिकों को काफी नुकसान हुआ है। तदनुसार अहेरी विधानसभा क्षेत्र के विधायक माननीय धर्मराव बाबा अत्राम ने nagpur से गढ़चिरौली होते हुए सीधे मुंबई से मूलचेरा होते हुए येला बाढ़ पीड़ितों का दौरा किया और किसानों को हर प्रकार की सहायता प्रदान करने का वादा किया। इसके तुरंत बाद द सावरकर चौक, गोलकर मोला, बजरंग चौक, टेकड़ी कॉलोनी, एचपी पेट्रोल पंप ने रहवासियों के घर जाकर क्षेत्र का जायजा लिया। उसके बाद उन्होंने नागपल्ली ग्राम पंचायत के तहत सभी क्षेत्रों में नागरिकों के घरों का दौरा किया। इसी तरह वे नागपल्ली ग्राम पंचायत क्षेत्र के यंकापल्ली गए और बाढ़ प्रभावित किसानों के साथ चर्चा की और मोदू मदगू क्षेत्र में बाढ़ प्रभावित नागरिकों के साथ चर्चा की और तुरंत सरकार द्वारा क्षतिग्रस्त घरों के लिए पंचनामा जारी किया। इस दौरान तहसील कार्यालय में आंतरिक अधिकारी मौजूद रहे। साथ ही पंचायत समिति सदस्य हर्षवर्धन अत्राम, जिला परिषद के पूर्व अध्यक्ष परशुराम कुट्टूर मारे, विधानसभा अध्यक्ष लक्ष्मण येरावर, अहेरी तालुका अध्यक्ष श्रीनिवास विरगोनवार, वासुदेव पिद्दीवार, सत्यनारायण मर्ज, रेड्डी सावरकर, ग्राम पंचायत सदस्य नागपल्ली लक्ष्मीबाई सिडम, ज्योति ठाकरे, स्मिता निसरकर, साथ ही एक्टिविस्ट विनोद कोटरांगे, प्रकाश चुनारकर, कंचनलाल वासनिक, गणपति चौधरी, पुलिस पाटिल नागपल्ली, साथ ही ग्राम विकास अधिकारी नागपल्ली लोमेश वाके, आरआई संतोष श्रीरामे, तलाथी एकनाथ थेपले कार्यकर्ता पहले मौजूद थे। अहेरी से BCN NEWS के लिए आसिफ पठान की रिपोर्ट।